Hello friends, welcome to my YouTube channel SAZIA DESIGNER. आप देख रहे हैं कि MASK की आज हम कटिंग और स्टिचिंग करना दोनों सीखेंगे। हम पहले एक कपड़ा लेंगे और उसको सीधा करेंगे और फिर हम, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब दोनों कीजिएगा और कमेंट्स बॉक्स में लिख के बताइएगा कि आपके लिए फ़ायदेमंद है या नहीं। और हम इसे कपड़े को करेंगे फोल्ड, इसे हम टू फोल्ड करेंगे एक बार। हम बस फोल्ड करेंगे अंदर की तरफ, क्योंकि अंदर का कपड़ा सीधा होना चाहिए। और इस पे हम रखेंगे अपना पुराना कोई भी MASK, या फिर आपके पास पैटर्न है तो पैटर्न भी रख सकते हैं, पर मेरे पास पैटर्न नहीं है तो मैं इसे MASK यूज़ कर रही हूँ। और हमने MASK की, MASK की कटिंग करनी है और हम इधर चौक से निशान लगाएँगे। चौक से हमने निशान लगाना शुरू कर दिया है और इसी तरीके से आपको भी चौक के निशान लगाने हैं। यहाँ पे लास्टिक आ रही है इसलिए हम इसे बीच में लगाएँगे, अदरवाइज लास्टिक का छोड़ देंगे। और हम इसी तरीके से पूरे MASK की सेम इसी तरीके से निशान लगाने हैं। आप देख सकती हैं कि किस तरीके से मैं लगा रही हूँ, इसी तरीके से आपको भी लगाने हैं। और एक तरफ के लग चुके हैं, इसी MASK को पलट के दूसरी तरफ लगाएँगे। और हमने लो दूसरी तरफ भी लगाने शुरू कर दिए। इसी तरीके से आपको दूसरे तरफ भी निशान इसी तरीके से लगाना है। अगर समझना है तो आप देख सकते हैं दोबारा इसी को। हमारे आधा लग चुका है, अब हम नीचे की तरफ से भी लगाएँगे। यहाँ पे भी लास्टिक आ रही है इसलिए हम लास्टिक का छोड़ देंगे। इसी तरीके से पूरा लग चुका है। लो हमारे निशान दोनों तैयार हो गए हैं। आप देख सकते हैं कि दोनों तरफ इसी तरीके से लगाने निशान आपको। जो हमारे दोनों तरफ लग चुके हैं। आपको नहीं दिखाई दे रहा होगा पर जब आप लगाओगे तब आपको पता चल जाएगा। और इसी तरीके से आपको कटिंग करनी है निशान की। और आपके दूसरी तरफ भी इसी तरीके से ही काटना है। इस तरफ का कट गया है, इसके दो पल्ले निकलेंगे जिसे आपसी में चिपकाने हैं सिलाई से स्टिच करने हैं। और दूसरी तरफ आपको समझ नहीं आ रहा है इसलिए मैंने दिखाया है कि इसी तरीके से रख के कटिंग करनी है। हमने कटिंग करनी शुरू कर दी, हाँ। और इसी तरीके से आपको दूसरी तरफ भी कटिंग करनी है।
और जो हमारी कटिंग पूरी होने ही वाली है, ये लो पूरी हो चुकी है अब हमारी कटिंग भी। अब जो हमारी पूरी कटिंग हो चुकी है और इसके चार पल्ले निकलेंगे, जैसे कि आप देख ही सकते हैं कि फोर पीस हो गए। आपको इसी तरीके से स्टिच करना है अंदर की तरफ से। आपको सीधा सीधा रखना है और उल्टे की तरफ सिलाई करनी है, जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं। ये लो हमारी सिलाई मशीन भी स्टार्ट हो गई है चलनी और ये हो गया। और इसी तरीके से आपको करना है अंदर की तरफ। दूसरा पल्ला भी सेम इसी तरीके से उठाना है और सेम ऐसे स्टिच करना है। दूसरा भी इसी तरीके से ही सिलाई करनी है जैसी पहली वाली में आपने देखा है। इसी तरीके से आपको दूसरी मास्क के पल्ले की कटिंग करके स्टिच करना है। ये लो हमारा दूसरा मास्क की पल्ला भी तैयार। अब आपको दोनों पल्ले उठाना है और सीधा सीधा अंदर की तरफ रखना है। और आप देख ही सकते हैं जिस तरीके से मैं बता रही हूँ कि सीधा सीधा होना चाहिए और इन दोनों के पॉइंट एक दूसरे में अटैच होने चाहिए। और यहीं से हम इस सिलाई करना स्टार्ट करेंगे। और बराबर कर लेना है पूरे चारों पल्ले इसी तरीके से। और आप लेंगे लास्टिक, अगर आपके पास ऐसी लास्टिक नहीं है तो आप अपने पुराने मास्क की लास्टिक यूज़ कर सकते हैं। और इसी तरीके से, और आपको लास्टिक पक्की करनी है क्योंकि जब हम इसे पलटेंगे तो लास्टिक निकल सकती है। तो दोनों तरफ हमने इसी तरीके से लास्टिक लगानी है और पक्का भी करना है। और आपको दूसरी तरफ भी इसी तरीके से लास्टिक अटैच करनी है,
जैसा भी हम कर रहे हैं।
आप देख सकते हैं ये दूसरी लास्टिक ली मैंने और दोबारा से ऐसे ही आपको अंदर लास्टिक करनी है और इसे भी पक्का कर देना है।
और इधर हम थोड़ी सी जगह छोड़ेंगे पलटने के लिए। आप देख सकते हैं मैंने इधर थोड़ी सी जगह छोड़ी है और आपको इसमें फिंगर डाल के लास्टिक खींचनी है और बस ऐसे पलट देना है। हाँ, जब पलटने बाद हमें अपने इलास्टिकों को खींचकर बाहर पूरी तरीके से बाहर निकालना है और इसे हम लेंगे। देखिए हमारा मास्क इस तरीके से बन के कुछ रेडी हो जाएगा। और इसके चारों तरफ से कपड़ा भी निकाल लेंगे जो अंदर होगा और फिर इसके ऊपर लब की सिलाई लगाना शुरू करेंगे। मीन्स एक पैर की सिलाई, जिसे एक पैर की सिलाई भी बोलते हैं और लब की सिलाई भी बोलते हैं। आप देख सकते हैं बिल्कुल बारीकी से करना है, कहीं से उतरना नहीं चाहिए और कहीं से चढ़ना भी नहीं चाहिए, नहीं तो अच्छा नहीं लगेगा मास्क। ये लो हमारा बस मास्क तैयार होने वाला है। आप देख सकते हैं कि पूरी तरीके से मास्क तैयार हो चुका है, बस थोड़ा सा रह गया है। ये हो गया हमारा मास्क पूरी तरीके से रेडी। आप इसे अपने इसी तरीके से, अगर आपके पास सूट का कपड़ा है तो उसे इसी तरीके से बना सकते हैं। और ये लो हमारा मास्क तैयार हो चुका है। और आप प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।